तो जैसा कि आप सब जानते होंगे nios में आपको ऑन डिमांड एग्ज़ाम की फैसिलिटी मिलती है। ऑन डिमांड एग्ज़ाम क्या होता है? तो on demand exam NIOS उन स्टूडेंट्स के लिए कंडक्ट करती है जो स्टूडेंट किसी रीज़न से पब्लिक एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं या पब्लिक एग्ज़ाम को दे नहीं पाते हैं, मिस कर देते हैं। तो उन स्टूडेंट्स के लिए nios जो है साल में एक बार तीन महीने के लिए और एक बार चार महीने के लिए nios जो है ऑन डिमांड एग्ज़ाम को चलाती है और उन स्टूडेंट्स को मौका देती है यहाँ पे जो किसी रीज़न से अपने एग्ज़ाम को, पब्लिक एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं या पब्लिक एग्ज़ाम को मिस कर दिए हैं, तो वो स्टूडेंट्स अपना ऑन डिमांड एग्ज़ाम का फॉर्म भर के अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करके पास हो सकते हैं। तो देखो, साल में तो यहाँ पर एक बार तीन महीने के लिए चलता है और एक बार चार महीने के लिए चलता है। कौन कौन से महीने में on demand exam NIOS conduct करती है, ये चीज़ें आपको यहाँ पर समझना है। और registration कब शुरू होता है यहाँ पर हम ये भी जानेंगे। तो अभी रिसेंटली जो है, अभी आप लोग का जो on demand exam NIOS ने चलाया था, वो चलाया था जनवरी टू मार्च, ठीक है। अभी मैं उसी वेबसाइट पे हूँ, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। और अभी जो लेटेस्टली जो अभी गया है ऑन डिमांड एग्ज़ाम, ये आप देखोगे जनवरी 2023 टू मार्च 2023। सीट एबिलिटी में आपको जाके दिखा देता हूँ यहाँ पे कि कैसे चला था। तो इसे हम डेस्कटॉप मोड में कर लेंगे और ताकि ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर आपको सही से दिखेगा। यहाँ पर हमें देखने के लिए क्या करना होगा, तो सबसे पहले हमें स्टेट यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। स्टेट यहाँ पे हम सर्च भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे तो आपको एग्ज़ाम सेंटर में आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो ये सिलेक्ट कर लोगे। और यहाँ पर आप देखोगे तो आपको ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि nios जो है अभी हाल ही में जनवरी से लेके मार्च तक ऑन डिमांड एग्ज़ाम चलाई थी, ठीक है। और जो इसका एग्ज़ाम का registration शुरू हुआ था जनवरी to March on demand exam का जो registration शुरू हुआ था वो दिसंबर के बिल्कुल एंड में शुरू हुआ था, ठीक है। काफ़ी यूट्यूबर बोल रहे थे कि पंद्रह दिसंबर से शुरू हो जाएगा, काफ़ी यूट्यूबर जो थे वो बोल रहे थे बीस दिसंबर से शुरू हो जाएगा, लेकिन जो एग्ज़ाम का registration शुरू हुआ था ऑन डिमांड एग्ज़ाम का जनवरी टू मार्च की बात हो रही है, इनका जो registration शुरू हुआ था nios ने बिल्कुल दिसंबर के एंड में शुरू किया था। अब देखो, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मुझसे पूछ रहे थे कि अब जो June To September आप लोग का on demand exam NIOS conduct करने वाली है उसका registration कब से शुरू होगा, तो यही चीज़ें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो देखो, अभी जो प्रीवियस आपका लेटेस्ट यहाँ पे डाटा पड़ा हुआ है उसके हिसाब से आप देखोगे तो आप लोग को यही यहाँ पे पता चलेगा कि जो अभी हाल ही में आप लोग का ऑन डिमांड एग्ज़ाम हुआ है जनवरी टू मार्च के लिए, उनका जो एग्ज़ाम registration शुरू हुआ था, यानी कि जनवरी ऑन डिमांड एग्ज़ाम का जो registration शुरू हुआ था वो हुआ था दिसंबर के बिल्कुल एंड में, ठीक है। ये अट्ठाईस उनतीस दिसंबर को यहाँ पे शुरू हुआ था। और देखो यहाँ पे जब एक बार registration शुरू हो जाता है तो उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सीटें मिल जाती है। आप लोग अपने डेट के जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है डेट, उस डेट को यहाँ पे पिक करके आप लोग एग्ज़ामिनेशन फ़ीस को पे करके उस डेट पर जाकर आप लोग एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। इसका हॉल टिकट भी आप लोग को ऑन द स्पॉट मिल जाता है, यानी कि जब आप पेमेंट कर देते हो उसके साथ साथ ही आपको हॉल टिकट भी मिल जाता है। हॉल टिकट पर आपको एग्ज़ाम सेंटर भी मिल जाता है, एग्ज़ाम की टाइमिंग और डेट भी मिल जाता है। अब सवाल यह है कि जितने भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ऑन डिमांड एग्ज़ाम का वेट कर रहे हैं, जो कि जनवरी वो June To September चलने वाला है, उसका registration कब से शुरू होगा? तो देखो यहाँ पर आपको प्रीवियस से यहाँ पे डाटा दिखा दिया मैंने आपको कि बिल्कुल एंड में शुरू हुआ था। तो जितने भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो June To September on demand exam के registration की वेट कर रहे हैं, आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखो मई के बिल्कुल एंड में, मई के बिल्कुल एंड में जून ऑन डिमांड एग्ज़ाम registration शुरू हो जाएगा और इसके लिए आप लोग को मैं चैनल के थ्रू इन्फॉर्म भी करूँगा, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस रिकॉर्ड जो दिखा रहा है यहाँ पर मैंने आपको वही बताया है। तो मई के बिल्कुल एंड में जून ऑन डिमांड एग्ज़ाम registration शुरू हो जाएगा और ये जो एग्ज़ाम चलेगा ना ऑन डिमांड एग्ज़ाम, ये June To September चलेगा, यानी कि जून चलेगा, जुलाई चलेगा, अगस्त चलेगा और सितंबर चलेगा, चार महीने पूरे चलेंगे यहाँ पे ऑन डिमांड एग्ज़ाम। तो इसकी registration कब से शुरू होगी? इसकी registration मई के बिल्कुल एंड में शुरू होगा। हो सकता है कि मई के फोर्थ वीक में भी शुरू हो जाए, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि एक हफ्ता पहले nios जो है ऑन डिमांड एग्ज़ाम की registration शुरू कर देती है, लेकिन प्रीवियस रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग आप देखोगे तो आपको यहाँ पे यही देखने को मिलेगा कि बिल्कुल मई के एंड में आप लोग का जून एग्ज़ाम registration शुरू हो जाएगा, जो कि ऑन डिमांड एग्ज़ाम है। इसमें वो सारे स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं जो पब्लिक एग्ज़ाम दे के आते हैं या किसी अदर स्टेट से अपना एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर चुके होते हैं, इम्प्रूवमेंट के लिए आते हैं, वो भी ऑन डिमांड एग्जामिनेशन फॉर्म को भरते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना। और मैंने आपको फॉर्म वगैरह भर के दिखा रखा है कि आपको कैसे फॉर्म फिल करना होता है ऑन डिमांड एग्ज़ाम का। बाकी registration जैसे शुरू होगा मैं आपको चैनल के थ्रू इन्फॉर्म करूँगा, वीडियो लेके आऊँगा आप लोग के लिए और आपको बताऊँगा कि आपको एग्जामिनेशन फ़ीस कैसे पे करना है, हॉल टिकट कैसे डाउनलोड करना है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।